हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 28 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल इस प्रकार है, ये अभी जॉब कर रहे हैं, ये जानना चाहते हैं कि क्या बड़े अधिकारी बनने के योग हैं, क्या लाइफ में तरक्की कर सकता हूँ, यूपीएससी के लिए योग है, अधिकारी बनने के योग है कि नहीं। दूसरा, आगे धन कितना कमा पाऊंगा, जीवन कैसी रहेगी और शादी के बाद की ज़िंदगी के विषय में इनको जानना है। तो निश्चिंत रहें, आपके सारे विषयों पे आपको उत्तर मिलेगा। तो सर्वप्रथम देखता हूँ कि इनकी हथेली कैसी है। तो उसके पहले मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा कि ये जो हथेली है ये बढ़िया हथेली है। क्यों बढ़िया हथेली है? क्योंकि देखो इनके सारी रेखाओं में चमक है और पतली है सारी रेखाएं और एकदम बैलेंस्ड अवस्था में है। भाग्य रेखा देख लो, जीवन रेखा देख लो, कितनी ज़्यादा स्मूथ है। देखो कंप्लीट स्मूथनेस है, आपकी माइंड रेखा भी अच्छी है, हार्ट लाइन भी अच्छी है। तो सारी चीज़ें आपकी हथेली पर बहुत ही अच्छी है, जो कि ये निर्धारण कर रही हैं, ये बता रही हैं कि आपको सफलता तो मिलेगी। दूसरी, आपकी ग्रहों में strength है, जो एक बेसिक चीज़ें होती हैं ना, ग्रहों में strength होना बहुत ज़रूरी है। ये बेसिक नहीं है, ये बहुत बड़ी चीज़ है। सबके हथेली पर ये बेसिक, ये ग्रहों की strength नहीं होती है। इससे क्या होता है ना, आपके लाइंस वगैरह भी अच्छे फल दे पाते हैं। तो ये तो दो चीज़ें मैंने बताई। और दूसरी क्या है ना, कंप्लीट इनकी रेक्टेंगल पाम है, थोड़ा बोल बोल के काम करेंगे। दूसरी राजयोग कारक अवस्था है, पाम की चौड़ाई अच्छी है, गुलाबी लीवी पाम है, साथ साथ ग्रहों में अच्छी खासी strength है, जो कि इनकी धन भंडार भी क्रिएट कर रही है। चूंकि चारों बगल के जो ग्रह है ना, वो बहुत ही अच्छी अवस्था में बैठे हैं, तो इससे ये कहना एकदम अनुचित नहीं है कि आगे आपकी तरक्की तय है। तो अभी जो मैंने फ़ोन पे जब कन्वर्सेशन हुई थी तो मुझे 26वें वर्ष में एक तरक्की दिखी थी इनके जीवन पर, जो कि मैंने बताया 26वें 27वें में ये कंप्लीट एक तरक्की के योग आ रहे थे। उसके बाद भी प्रोग्रेस देखा है, अच्छी खासी बन के चली है। तो उनतीसवें वर्ष में भी है और ये कंप्लीट मैं बता रहा हूँ ना कि आपको फ़ायदा करेगी और इनकी जीवन रेखा एकदम स्मूथ है। तो ज़िंदगी तो आपकी बहुत अच्छी है। और अब इनका क्वेश्चन था सरकारी क्षेत्र से लाभ। तो देखो मैं पर्टिकुलरली एक जॉब के लेकर नहीं बताऊंगा, लेकिन अधिकारी बनने के योग है, चूंकि आपकी फेट लाइन एकदम जुपिटर तक गई हुई है। दूसरी आपकी एक सूर्य रेखा है जो कि बढ़ रही है और भाग्य रेखा सुई की तरह पतली है, जो कि कंफर्म कंप्लीट बेसिस पे आपके जीवन पे साथ है इसका। और ग्रहों में strength है, जीवन रेखा में भी प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है। तो अगर आप प्रयास करोगे तो आपको अधिकारी बनने से कोई नहीं रोक सकता, लेकिन प्रयास करना भी ज़रूरी है, क्योंकि कुछ डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम, कंसंट्रेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम मैं देख पा रहा, तो प्रयास करें।
दूसरा क्वेश्चन था धन। तो देखो, जैसा मैंने बताया कि राजयोग कारक हथेली है। राजयोग कारक का मतलब ये होता है कि आप धन धान्य कमाओगे अपने लाइफ पे, तो वो कैसे आएँगी? अगर आपकी घरों में strength होगी तब भी तो। गुलाबी पाम है, दूसरी आपकी जीवन रेखा स्मूथ है, धन रेखा अच्छी खासी अमाउंट में है, पतली है, सबसे बड़ी बात है, अच्छे घर से भी होंगे और साथ साथ आगे की इनकम भी अच्छी रहेगी निसंदेह। और एक प्रश्न और था अपना प्रॉपर्टी, तो लिखवा लो मेरे से, प्रॉपर्टी तो ज़रूर बनाओगे अपनी, ये तो मैं बोल रहा हूँ। छत्तीस में सैंतीस में वर्ष से स्टार्ट है, थर्टी सेवन ईयर से कंप्लीट बहुत बड़ी बन रही है। घर भी बना लोगे, गाड़ी भी बना लोगे, लग्जरी का सुख भी मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और दूसरी आपकी मंगल में भी काफ़ी अच्छे strength है, वो चीज़ें भी एकदम सही सही बता रहा हूँ मैं। ये मंगल और प्रॉपर्टी के योग और भाग्य रेखा एकदम कन्फर्म बनाओगे, कन्फर्म। तो ये था इनका कुछ प्रश्न जिसका मैंने उत्तर किया। अब दूसरा मैं इनके एनालिसिस में चलूँगा, वहाँ से जो छोटे बड़े क्वेश्चंस हैं उसको भी मैं उत्तर कर दूँगा। तो सर्वप्रथम देखिए इनके थंब को, ये तो हो गया स्ट्रॉन्ग थंब। थोड़ा कभी कभार अपनी सम्मान की रक्षा करने में प्रॉब्लम्स आएगी, बाद बाकी डिजायर्स बहुत बढ़िया है। और ये सपोर्ट जो है ना आपको बहुत ही उम्दा सपोर्ट मिल जाएगा, इच्छा शक्ति प्रबलता अवस्था में है। और सबसे बड़ी बात है थंब की लेंथ, ये कमाल की है, ये आपको बहुत ही स्ट्रांग व्यक्तित्व बता रही है आपका। आप कभी झुक नहीं सकते किसी के पास नहीं, चाहे वो कोई भी रहे। दूसरा मैं देखूँ तो आपकी समझदारी की लूप ये अच्छी है, लेकिन डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि आपकी बुध की फिंगर छोटी रह रही है, लेकिन बुध की माउंट में वैसी कोई दिक्कत नहीं है। तो जब बुध की फिंगर छोटी रहे ना तो फिर क्या है ना, व्यक्ति निर्णय लेता है गलत, उससे निर्णय ले लिए जाते हैं गलत, जिसकी वजह से इसके साइड इफेक्ट देखने पड़ते हैं जीवन पर ज़्यादा। तो इसके लिए मैं आपको कहूँगा कि कोई भी निर्णय ले तो उससे पहले सोच ले उसको अच्छे तरीके से। फिर जुपिटर फिंगर छोटी, सन फिंगर बड़ी, तो हिम्मत तो बहुत ही अच्छा है। और सन और सैटर्न की अटैचमेंट आपकी कैलकुलेटिव पर्सनैलिटी को इंडिकेट कर रही है। पैसे भी कमाओगे तो कैलकुलेशंस पर कोई पकड़ नहीं पाएगा, ऐसे पैसे कमाओगे आप लाइफ पे। दूसरी बृहस्पति की हल्की बैंड कर रही है तो ये आपकी धार्मिक आस्था को भी रिप्रेजेंट कर रही है। खर्च करने से पहले पर्स ऐसे लोग नहीं देखते। और बिजनेस के प्रति इनका इंक्लिनेशन रहेगा, इनका झुकाव रहेगा, वो मैं देख रहा हूँ इनकी बुध फिंगर से, ये तो मुझे दिख रहा है। दूसरे इंट्रोवर्ट हो, लेकिन मिलनसार में इंट्रोवर्ट नहीं है, ऐसे लोग अपनी भावनाओं को शेयर नहीं करते, ये थोड़ी पहेली होते हैं। इनके दिमाग में एक टाइम पे बहुत सी बातें चल रही होती हैं, ये तो मैं देख पा रहा हूँ। और दूसरी कह रहा है इनकी बृहस्पति बड़ी है, तो ये बृहस्पति उभार ली हुई है, और दूसरी आपकी बृहस्पति फिंगर लंबी है, तो ये तो कभी झुक नहीं सकते। पहले तो ये इनको लगेगा ये मैं सब कुछ कर सकता हूँ अपने जीवन पर। थोड़ी ईगो उस टाइप वाली आएगी ना कि उसने कह दिया, उसको मुंह पर नहीं कुछ बोलना, बस मुझे करके दिखाना है बहुत बड़ा, उससे बड़ा बन के दिखाना, फिर बात करना है, ये वाली है। और दूसरी ये बृहस्पति आपको वैल्यू मान सम्मान दिलाएगी। दूसरी आपकी देखो तो गुरुबल है, तो ये आपकी धार्मिक आस्था को भी रिप्रेजेंट करती है और पैसे मैनेज करने में सिक्स सेंस काफ़ी स्ट्रांग होता है। और दूसरी एक पच्चीस अट्ठाईस बीच के बीच वर्षों के बीच में एक धोखा या एक इल्ज़ाम के इंडिकेशंस आ रहे थे, तो इस एज में आपको संभल के पैर रखने की आवश्यकता है, फूक फूक के कदम रखने की ज़रूरत है।
फिर देखो यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा मेहनती, निसंदेह बहुत मेहनती। दूसरा आपकी फीट लाइन गई जुपिटर तक, तो ये सरकारी क्षेत्र से लाभ कराती है। जीवन के लास्ट पीरियड काफ़ी उम्दा बीतते हैं, काफ़ी अच्छा, ये तो मैं देख पा रहा हूँ कंप्लीट बेसिस पर। दूसरी यहाँ से उबारे तो मेहनत का फल मिल जाना है कंप्लीट बेसिस पर, यहाँ से भी ये चीज़ें एकदम स्पष्ट रूप से क्लियर हो रही हैं। उसके बाद अगर देखो तो यहाँ से एक लाइन बन रही है जो लाइन ऑफ एजुकेशन है, तो यहाँ से बेसिक नॉलेज की एक मैं जो समझता हूँ इस मामले में कि आपकी बहुत ही उम्दा होती है और साथ साथ आप चीज़ों को समझते हो। यहाँ से कोई भी जो अंडरस्टैंडिंग होती है ना, कैच करने की पावर, वो अच्छी खासी होती है जातकों की। और साफ सुथरा हथेली है, एकदम प्रेडिक्शंस एकदम क्लियर आएंगे एकदम, और ज़्यादा मेहनत लगता ही नहीं ऐसी हथेली पर, इतनी अच्छी हथेली है ये। दूसरी देखो तो पैतृक संपत्ति की लाइन तरफ से आ रही है, मोटी है, बहुत ज़्यादा विशेष साथ तो नहीं, लेकिन मिलेगा मध्यम स्तरीय। और दूसरा क्या होता है ना, एक सूर्य रेखा है, वो आपकी मान सम्मान प्रतिष्ठा को इंडिकेट करें। ये लोग अपना संपत्ति खुद बना लेते हैं। एक सूर्य रेखा आपकी सोर्स ऑफ इनकम, एक सोर्स ऑफ इनकम जो कि बराबर बनी रहेगी कांस्टेंट रूप में, इस चीज़ का निर्धारण करती है, तो वो तो मैं देख पा रहा हूँ। दूसरी प्रॉपर्टी के बहुत उम्दा योग बन रहे हैं, ये तकरीबन आपके थर्टी एट ईयर्स से एक्टिवेट है, तो इस समय से आपको प्रॉपर्टी का अच्छा खासा साथ मिल रहा है। ये आपकी हथेली कंप्लीट मुझे बता रही है। और बनाओगे बनाओगे पक्का बनाओगे। दूसरी सूर्य की पोर्शन अच्छी है तो नेम फेम की तो रहती है जातकों को कि मैं नाम कमाऊँ शोहरत कमाऊँ, क्यों ना रहे, लॉजिकल सोचो ना। तो सूर्य कितने प्रकाशवान ग्रह है, तो आपकी भी कहीं ना कहीं इच्छा आएगी ना कि मैं भी प्रकाशवान रहूँ, लोग मेरा सम्मान करें, तो उसी को तो नेम फेम कहते हैं। लॉजिकल समझो, रटने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। फिर देखो इनकी हथेली पर बुध, तो बुध इनकी बहुत अच्छी नहीं मैं मानूंगा क्योंकि बुध फिंगर छोटी है, लेकिन पाउंड में मध्यम स्तरीय उभार है। तो इसका मतलब ये होता है कि व्यक्ति डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन बुद्धि खराब नहीं होती, बुद्धि अच्छी होती है, निर्णय लेने में परेशानी आती है। दूसरी कुछ खड़ी लाइन है जो कि आपके पैसे मैनेज करने को काफ़ी अच्छे तरीके से इंडिकेट कर रही है, जो कि कंप्लीट आप मैनेज करने में काफ़ी कैपेबल हो। मंगल की प्रधानता अच्छी है, दोनों Mangal, even upper and lower both Mars इनके बहुत ही अच्छे हैं इनके हथेली पर। तो ये चीज़ें एकदम इंडिकेट कर रही हैं कि आपकी एनर्जी जो कि असीम स्तरीय बहुत ही अच्छी। दूसरी फिजिकल एबिलिटी भी अच्छे रहते हैं, शरीर दौड़ने के लिए बना होता है, शरीर काम करने के लिए बना होता है। और दूसरी चीज़ कि आप लॉजिकल हो, बहुत ज़्यादा लॉजिकल होते हैं ऐसे पर्सन, ज़रूरत से ज़्यादा। और धन संपत्ति और प्रॉपर्टी अर्जन में, ज़मीन जायदाद से कामयाबी में, रियल एस्टेट के काम में हमेशा सक्सेस करते हुए नजर आते हैं। फिर देखो इनके तले पर चंद्र मंगल की पोर्शन कितनी बड़ी है, और चंद्र मंगल स्ट्रांग है तो व्यक्तित्व के तो शानदार होंगे, पर्सनैलिटी वाइज अच्छे होंगे। और चंद्रमा प्रधान रहने से ना पैसे की फ्लो जीवन में अच्छी रहती है। जहन में अगर आपकी हार्ट लाइन शनि तक आ जाए तो जहन में पैसे कमाई के तो चलते हैं, बहुत ज़्यादा चलते हैं कि मुझे पैसा कमाना है, बहुत कमाना है, ऐसे वाली थिंकिंग।
दूसरी देखो तो चंद्र पे कुछ खड़ी लाइनें बन रही हैं जो कि यात्राएँ और हल्की फुल्की सी यात्राएं, और चंद्र प्रधान हो और कुछ लाइनें बन जाए तो फॉरेन पे यात्राएँ तो होती ही होती हैं, ये तो तय वाली बात है। दूसरी केतु माउंट पे एक बहुत ही सुंदर फिशनुमा आकृति बन रही है, बहुत ही सुंदर, और आपकी भाग्य रेखा के साथ बन रही है। इसको मामूली ना समझे, 26 वर्ष से कमाई शुरू हो जाती है जीवन पर और अच्छे अमाउंट में आप पैसे कमाते हो, क्योंकि ये आपकी भाग्य रेखा के बल को और बढ़ा देती है बहुत ज़्यादा। तो अच्छे अमाउंट में पैसे देते, आकस्मिक धन ले धन लाभ कराती है, जहाँ से आपको उम्मीद नहीं होता वहाँ से भी पैसे आते हैं आपके जीवन में, ये तो कंफर्म बात है। दूसरी क्या शुक्र की प्रधानता है, तो इंसान शौकीन होता है, बहुत बड़ी बात है। इंसान बहुत शौकीन होता है, इनके शौक अरमान बहुत रहते हैं, इनको बहुत कुछ चाहिए होता है और इनको पूरा जीवन लग्जरियस चाहिए होता है। <clears throat> और इनका एक प्रश्न था विवाह के बाद की ज़िंदगी, तो देखो शुक्र बृहस्पति प्रबल है, तो पत्नी के एक आंशिक दृष्टिकोण से मैं देखा जाऊँ तो आपकी वाइफ जो कि कमाऊ होगी <clears throat> नो डाउट। और दूसरी ससुराल पक्ष से अच्छा धन लाभ मिलेगा, उनके द्वारा भी धन लाभ होगा, केयरिंग होगी प्रॉपर, आपके लिए समर्पित होंगी। और आप तो शौकीन इंसान हो, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। दूसरे क्या है ना, आपकी कुछ मनी मैनेजमेंट के लाइन है, तो ऐसे लोग पैसे मैनेज करने में भी काफ़ी अच्छे होते हैं, पैसे आते हैं। और शुक्र की प्रधानता हो जाए, जीवन तो ऐसे रईसी में कटता है, सोचने की ज़रूरत क्या है, जीवन तो ऐसे अच्छा कटता है। शुक्र आपको सामाजिक और सबसे बड़ी बात है दाम्पत्य जीवन के सुख को ये बहुत अच्छा कर देता है। तो उसे लग्जरी के कुछ एक आध लाइन है तो प्रॉपर लग्जरी का सुख मिलेगा, सब कुछ बढ़िया चाहिए होता है इनको। मंगल की प्रधानता अच्छी है, थोड़ी थोड़ी सोच डेवलप करेंगे, कभी कभार नेगेटिव सोच भी आ जाएँगे, लेकिन वो कभी कभार होंगे, प्राय नहीं होंगे। फिर देखो इनके हथेली पर इनकी जीवन रेखा पर राहु लाइन तो है बट काट नहीं पाई, ये बहुत बड़ी बात है। तो जीवन तो एकदम स्मूथ है, कुछ कुछ पीरियड्स में है जो कि तकरीबन आपके एक थर्टी थ्री ईयर्स में है, एक तकरीबन आपके थर्टी सेवन या थर्टी एट ईयर्स में है, तो इस समय थोड़ा परहेज कर लेना। बाद बाकी प्रोग्रेस लाइन कंटिन्यू बेसिस पर मैं देख पा रहा हूँ तो उनतीसवें वर्ष से भी सफलता है, छब्बीसवें वर्ष से स्टार्ट थी और उनतीसवें वर्ष और भी हैं, इवन चलती रहेंगी ये, क्योंकि आपकी फेट लाइन अच्छी है और आपकी जीवन रेखा भी एकदम स्मूथ है, दीर्घायु सेवेंटी फाइव ईयर्स एकदम दीर्घायु हंड्रेड परसेंट। फिर भाग्य रेखा बहुत अच्छी, और यहाँ पर से एक छब्बीस साल में प्रोफेशन चेंज करने का था इनका, यहाँ पर से देखो, यहाँ पर से जब रेखाएँ ऐसे ओवरलैप कर जाए तो प्रोफेशन चेंज होता है। एक तकरीबन यहाँ पर भी है, एक तैंतीसवें वर्ष में भी इनकी प्रोफेशन चेंज होगी, और चूंकि प्रोग्रेस लाइन है तो उन्नति करेंगे, आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट हो सकती है, जॉब चेंज करके कहीं और जा सकते हो विशेष सैलरी के लिए, वो भी मैं देख पा रहा हूँ। और आपकी फेट लाइन अच्छी है, ये जॉब चेंज होना था, और आगे अगर आपको प्रगति मिलेगी चूंकि प्रोग्रेस लाइन है तो आप उस जॉब को स्किप करके नई जॉब में चले जाओगे, कोई बड़ी बात नहीं है। और फेट लाइन एकदम सुई की तरह पतली और कंप्लीट बेसिस पर साथ है, यहाँ थोड़ा सा कम दिख रहा है हमें, तकरीबन आपके देख लो तो 49 वर्ष से लेके 54 वर्ष तक थोड़ा धूमिल दिख रहा है, उस समय हो सकता है डार्क हो जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। फिर उसके बाद तो अच्छी खासी गवर्नमेंट जॉब से सफलता के योग थे और कंप्लीट बेसिस पे आपकी फेट लाइन आगे चली है, ये बन जाएगी, कोई एज नहीं है अभी आपकी, ये कंप्लीट बन जाएगी, ये आपको बेनिफिट देगी। तो फेट लाइन भी बहुत उम्दा और आपको ये फल देगा निसंदेह।
माइंड रेखा तो गजब की है, दिमाग के तो शातिर बहुत ज़्यादा, और चंद्र से गई है शांति प्रिय व्यक्ति। हार्ट लाइन भी बहुत अच्छी है, स्टार्टिंग फेज में इमोशनल होंगे थोड़ा, लेकिन फिर चीज़ें एकदम से विपरीत हो गई होंगी, लाइफ पे कुछ ऐसे हर्डलेस आई होंगी जिससे आपको एकदम स्ट्रांग बना दिया होगा, और फिर आपकी हार्ट लाइन बहुत उम्दा चली है, बैलेंसिंग डिस्टेंस तो गजब की आ रही है। तो दिमाग के तो बहुत ज़्यादा तेज़ हो आप, बहुत ज़्यादा। और एक बहुत सुंदर बुद्ध रेखा बनते हुए नजर आ रही है, मैं यहाँ से भी बन रही है, तो ये मनी ट्रायंगल तो बना रही है, आपको पैसे कमाओगे और धन भंडार भी है तो पैसे कमाते हुए बचाना चाहते हैं ये लोग, और बचा के अपने ऊपर इन्वेस्ट करते हैं, कभी किसी के ऊपर इन्वेस्ट करते हुए ये लोग नज़र नहीं आते हैं, कभी नहीं। तो वो वाले इंडिकेशंस तो बहुत ही अच्छे हैं, आप पैसे बचाओगे पैसे कमाओगे भी। ये बुद्ध रेखा जैसे जैसे strength वाली बनेगी ना, गजब का फ़ायदा कराएगी आपको, ये तो गारंटी है, गजब का फ़ायदा। ये आपको बिजनेस प्रोस्पेक्टस से भी अच्छी है, साथ साथ आपके जीवन के उन्नति के लिए भी ये बहुत बढ़िया है, ये तो मैं देख पा रहा हूँ। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।